Hello cuties, welcome back to my channel. तो आज की video में एक बार फिर से लेके आई हूँ resin art Part-3। तो आज की video में हम कुछ स्पेशल करने जा रहे हैं, क्योंकि मेरे पास जो है रेजिन बहुत कम बचा हुआ है, तो हमने सोचा कुछ इस तरह का आइटम बनाया जाए जिसमें थोड़ा सा ही हम जो है लिक्विड को यूज़ कर सकें। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो है दो ढक्कन यहाँ पे रेजिन लिया है और उसी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग हाफ में हम जो है एक ढक्कन हार्डनर यूज़ करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक्चुअली मैंने जो रेजिन है ऑर्डर किया हुआ है, मोल्ड है वो ऑर्डर किए हैं, वो अभी तक नहीं आए हैं, उनको आने में थोड़ा टाइम लगेगा। मैंने सोचा आपके लिए कुछ स्पेशल video बनाई जाए तो थोड़ा सा जुगाड़ फिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमने रेजिन मिक्स किया था उसको थोड़ा सा अलग लेके उसमें हमने ग्लिटर मिक्स कर लिया है। अब एक एक बॉटल लेंगे, बॉटल के ऊपर वाला ये छोटा सा ये कैप है इसको निकाल लेंगे और मोल्ड के ऊपर इस तरह से देखिए रख देंगे। क्योंकि हमें एक Pendant बनाना है तो उसके लिए साइज हमें थोड़ा छोटा चाहिए था, तो हमने ये यूज़ कर लिया। लिक्विड डालने के बाद हमने देखिए यहाँ पे जो है अपने ये कलरफुल cowrie shell है, यहाँ पे हमने दो यहाँ पे cowrie shell को लेके इस तरह से फिक्स कर दिया है। आप तीन भी कर सकते हैं, मैंने फ़िलहाल दो किए हैं। और ऊपर से ही स्पार्कल वाला थोड़ा सा लिक्विड डाल देंगे। अब ये जो आई पिन है इसको हमें कम से कम पाँच छः घंटे बाद इसके ऊपर फिक्स करना है ताकि ये जो है हिले ना और अच्छे से फिक्स हो जाए। चौबीस घंटे सूखने के बाद देखिए कुछ इस तरह से हमारा जो Pendant है वो निकल के आया है। अब ये ऊपर वाली जो प्लास्टिक आप देख रहे हैं हमें इसे रिमूव करना है। तो यहाँ हमने देखिए इसको बहुत ही स्मूथली तरीके से निकाल लिया और ये देखिए कितना सुंदर Pendant हमारा जो है वो रेडी हो चुका है। इसके बाद आपको एक चेन लेनी है और चेन को इस तरीके से होल्ड करना है और बिल्कुल सेंटर में आपकी आई पिन जो थी उसके साथ इस तरह से अटैच कर देना है और सुंदर सा Pendant जो है आपका रेडी हो चुका है। इसी तरह के हमने दो और रेडी किए हुए हैं। इसमें देखिए आपको हैंगिंग के साथ आई पिन अटैच करते हुए आपको जो है आपके earring भी मिल जाएंगे। तो ये हमारा सुंदर सा जो है सेट रेडी हो चुका है। तो एक बार फ्लॉन्ट करना बनता है। अगर आपको ये video पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी तरह की वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।